तो चलिए फ्रेंड्स, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने वाले हैं फिर से आपके सामने एक Charging test, जिसमें यहाँ पर ऑब्वियसली चार्जर कैपेसिटी 80 वाट से अबाव होने वाली है। और मोबाइल फ़ोन जो मैंने सिलेक्ट करें, सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा वीवो का v40, सेकंड पे oneplus 12R, थर्ड पे आपको देखने को मिल जाएगा मोटोरोला का Edge 50 Pro, फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पर टी सीरीज़ का वीवो का ही फ़ोन है ये t3 pro। सभी में अगर चार्जर कैपेसिटी में बताऊँ आपको तो t3 pro में आपको मिल जाएगा 80 वाट का चार्जर, मोटो के edge 50 pro में मिल जाएगा आपको 125 वाट का चार्जर, oneplus 12R में मिलता है 100 वाट का चार्जर और v40 के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर 80 वाट का चार्जर। एक खास बात ये है, मोटोरोला के अंदर यहाँ पर जो फ़ोन है 125 वाट का चार्जर सपोर्ट करता है, बट अगर आप इसका बेस वेरिएंट अगर उठाएंगे तो वो आपको ये करीब करीब उसमें अड़सठ वाट का चार्जर मिलेगा। ये हमारे पास टॉप वेरिएंट है, इसलिए इसमें आपको 125 का चार्जर मिलता है। चलिए देखते हैं किसमें कितनी टाइम आपका कंज्यूम होता है फुल चार्ज होने में। तो बिल्कुल वीडियो लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, जैसा कि आपको नजर आ रहा है पूरा प्रॉपर सेटअप हमने यहाँ पर कर लिया है। दो चार्जर इस, इसमें प्लग इन करें, दो चार्जर यहाँ प्लग इन करते हैं और देखते हैं कितना टाइम कंज्यूम करता है फ़ोन को चार्ज। तो चलिए फ्रेंड, जैसा कि हमने समय में पावर सप्लाई कर दिया है, आपके सामने देखने को मिल जाएगा फ़ोन हमारे बूटअप भी हो चुके हैं। यहाँ पर देखते हैं हम अलग अलग टाइमिंग के हिसाब से यहाँ पर टैग लेंगे और देखेंगे कितने कितने मिनट में कितने कितने हमारे फ़ोन चार्ज होते हैं। तो नेक्स्ट हमारा फ़ोन पूरा सेटिंग करेंगे इनके अंदर, पूरे बूस्ट मोड वगैरह चालू करके फिर देखते हैं कि हम यहाँ पर टेन टेन मिनट्स के अंतराल में कितने कितना हमारा फ़ोन यहाँ पर चार्ज होता है। तो जैसा कि फ्रेंड यहाँ पर पूरा फ़ोन मैंने स्टार्ट कर दिए है और साथ ही में इनके अंदर जितनी फास्ट Charging का सपोर्ट है उनको अंदर सेटिंग में जाकर आपको एनेबल करना पड़ेगा। एक चीज़ और भी है, चार्ज बूस्ट करने पे बैटरी के अंदर थोड़ा सा हीटिंग इशू आता है, बट अगर यहाँ पर हम पूरा Charging test करेंगे कितने ज़्यादा फास्ट Charging का सपोर्ट मिलता है वो चेकआउट करने के लिए। और बाकी अगला जो हम टेस्ट देखेंगे नेक्स्ट ट्रैक वो दस मिनट के बाद देखेंगे कितना हमारा फ़ोन यहाँ पर चार्ज होता है। तो जैसा कि फ्रेंड आप देख सकते हैं स्क्रीन पर दस मिनट हमारे पूरे यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। लाइक अगर देखें v40 उन्नीस परसेंट पर आ चुका है यहाँ पर, सेकंड पे अगर oneplus 12R देखा जाए तो थर्टी सेवन परसेंट पे आ चुका है और फिफ्टी परसेंट यहाँ पर हमारा moto edge 50 pro आ चुका है। और लास्ट t3 pro अगर देखें आप तो यहाँ पर उन्नीस परसेंट पर ये फ़ोन भी हमारा स्टेबल है। लाइक इसमें चार बूस्ट मोड ऑन है प्लस वन ट्वेंटी फाइव वाट का चार्जर, इसलिए यहाँ पर जो है टेन मिनट में fifty percent obviously phone charge हो चुका है। और बीस मिनट हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं थर्टी नाइन परसेंट पर v40 आ चुका है, सेवेंटी टू परसेंट पे oneplus 12R है आपके सामने, नाइन्टी परसेंट टच हो चुका है यहाँ पर moto edge 50 pro। और लास्ट में अगर देखें आप तो V, V T3 Pro आपका थर्टी वन परसेंट पर आपको, थर्टी नाइन परसेंट पर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो मोटोरोला का जो फ़ोन है ऑब्वियसली हीट काफ़ी ज़्यादा करता है ये, क्योंकि इसमें बूस्ट और चार्जर बूस्ट मोड ऑन करा है हमने, तो इसमें ऑब्वियसली हीटिंग इशू इसकी वजह से आ रहा है। अगर इसको आप ऑफ करके रखेंगे तो आपको बैटरी भी लॉन्ग टर्म तक चलेगी, और ये हमेशा ऑन करके रखेंगे आप तो थोड़ा सा हीटिंग इशू भी आएगा और बैटरी में भी इससे दिक्कत आ सकती है। तो जैसे कि फ्रेंड 26 मिनट के अराउंड अगर देखा जाए तो Motorola Edge 50 Pro 100% fully charge यहाँ पर हो चुका है। मतलब ये 25 मिनट्स के अराउंड आपका फ़ोन फुल चार्ज हो जाएगा। एक चीज़ ये, अगर बेस वेरिएंट अगर लेते हैं तो आपको 68 वाट का ही चार्जर उसमें मिलेगा, तो ये लगभग लगभग 40 वाट फोर्टी मिनट्स के अराउंड यहाँ पर चार्ज होता है। बाकी अगर वन ट्वेंटी फाइव वाट का अगर चार्जर है आपका तो ये hundred percent charge twenty five minutes के अराउंड आपका फ़ोन चार्ज हो जाएगा। दूसरे फ़ोन की बात करें फिफ्टी परसेंट पर v40 है, oneplus twelve R eighty eight percent पर आ चुका है और फिफ्टी परसेंट पर t3 pro भी आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब सिमिलर फ़ोन की बैटरी भी आपका पचपन सौ एम एच की है और चार्जर भी सिमिलर सा है, तो दोनों फ़ोन में आप देख सकते हैं सिमिलर से charging आपको देखने को मिल रही है। तो जैसा कि friend oneplus twelve R हमारे मोटोरोला के बाद यहाँ पर फुल हंड्रेड परसेंट चार्ज हुआ है। थर्टी टू मिनट्स के अराउंड ये फ़ोन आपका फुल चार्ज हो जाएगा। और जैसे कि हमने पहले भी इसको टेस्ट किया था एक बार, तो thirty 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 to thirty minutes के अंदर ही फ़ोन हमारा फुल चार्ज हो जाता है। V forty sixty three percent पर आ चुका है और उससे आपका T three pro sixty two percent पर यहाँ पर स्टेबल है। फोर्टी मिनट्स हमारे पूरा कंप्लीट हो चुके हैं और हमारा V forty seventy four percent पर आ चुका है और t3 pro यहाँ पर सेवेंटी थ्री परसेंट पर है। तो अप्रॉक्सीमेटली दोनों फ़ोन लगभग यहाँ पर सिमिलर charging टाइम या कंज्यूम करने वाले हैं। लाइक हमारे फिफ्टी मिनट्स पूरे कंप्लीट हो चुके हैं और अगर देखें v40 तो नाइन्टी फोर परसेंट पर आ चुका है और T three pro ninety two percent पर अराउंड पहुंच चुका है। तो लगभग लगभग ये अगले टेन मिनट्स के अंदर ये कंप्लीटली यहाँ पर फुल चार्ज हो सकता है। तो जैसे कि फ्रेंड यहाँ पर फिफ्टी फोर मिनट्स के अराउंड हमारा फ़ोन फुल चार्ज हो चुका है v40 और यही अगर t3 pro भी देखें तो ये भी फोर्टी फिफ्टी फोर मिनट्स में हमारा फुल चार्ज हो जाएगा। तो अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी मिनट्स तो अराउंड यहाँ पर दोनों फ़ोन ये लेते हैं फुल चार्ज होने में। और एक चीज़ हमारे सामने भी हंड्रेड वाट का चार्जर सुपर फास्ट charging की हेल्प से oneplus 12R जल्दी चार्ज हो जाता है और मोटोरोला में वन ट्वेंटी फाइव वाट का चार्जर था प्लस बूस्ट मोड था, इसलिए भी ये फ़ोन जल्दी चार्ज हो जाता है। तो फ्रेंड आपके सामने सारे रिजल्ट हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ।